नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं राज्यों का पुनर्गठन। जब भारत आज़ाद हुआ था ऑब्वियसली उसके बाद बहुत सारी डिमांड्स ये उठने लगी थी कि हमें एक अलग राज्य चाहिए, भाषा के आधार पर एक अलग राज्य चाहिए। तो इस डिमांड को कैसे पूरा किया गया, कैसे कैसे प्रोटेस्ट हुए, तो इन सब चीज़ों को हम आज की अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये एट्थ वीडियो है। इससे पहले जो सात वीडियो जो आप लोगों को कवर करवा दी गई है पॉलिटी की, तो वो आप एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है लूसेंट जीके करके, तो वहां से आप देख सकते हैं सातों वीडियोस को। साथ साथ पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है। एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को भी। सारी की सारी पीडीएफ वहां पर आप लोगों को प्रोवाइड करवाई गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब आप बुक ओपन करते हैं लूसेंट की, आपको पता है कि हम लूसेंट की बुक कंप्लीट कर रहे हैं क्योंकि फैक्चुअल चीज़ें इसके अंदर काफ़ी अच्छी दी गई हैं। तो जैसे ही आप ओपन करते हैं तो वहाँ पर आपको एट्थ चैप्टर कह सकते हो या एट्थ टॉपिक कहते हो पॉलिटी का मिलता है। वहाँ पर भाषा के आधार पर बात की गई थी कि, कि राज्यों का पुनर्गठन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इसकी बात दिखाई देती है वहाँ पर। तो देखिए, 1950 में भारत में अगर आप स्टेट की स्थिति जानें कि भारत में राज्य कैसे थे, तो भारत में राज्य ना part A, part B, part C इस तरीके से डिवाइड किए हुए थे। वहां पर जैसे आज की डेट में आप देखते हो कि 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, उस वक्त नहीं था ऐसा, मतलब 28 ऐसे राज्य गिनती, यहाँ पर पार्ट्स के अंदर स्टेट डिवाइड थे। तो यहाँ पर प्रोटेस्ट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके थे कि भाई एक अलग से राज्य चाहिए, भाषा के आधार पर, तेलुगु भाषा के आधार पर एक अलग से राज्य चाहिए, इसकी डिमांड हो गई थी। तो अब जब ये डिमांड उठने लगी थी, प्रोटेस्ट होने लगे थे, तो भाई भाषा के आधार पर करना चाहिए नहीं करना चाहिए राज्यों का पुनर्गठन, इसकी जांच के लिए आपको पता है कि जो हमारे संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने क्या किया, इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो रिटायर्ड जज थे एस के धर, नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एस के धर की अध्यक्षता में एक चार सदस्यों का एक आयोग उन्होंने बनाया। किन्होंने? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने बनाया। कौन थे इसके अंदर? एस के धर थे। एस के धर कौन थे? रिटायर्ड जज थे। इस चीज को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है देखना कि भाई एस के धर, ये जो धर आयोग था ये किस लिए बनाया गया था, ये पूछा जाता है। तो इस आयोग ने क्या किया, यानी धर आयोग ने क्या किया कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन नहीं होना चाहिए। अब आप सोचेंगे भाषा के आधार पर क्यों नहीं होना चाहिए? अब सोच कर देखिए, अगर एक भाषा को एक क्षेत्र के अंदर अगर ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी तो ऑब्वियसली वहां पर किसी दूसरी भाषा को बोलने वाले को उतनी ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दी जा रही है, वो कहीं ना कहीं उसके प्रति भेदभाव की भावना वहां पर पनपती है। तो इसलिए इस, इस धर आयोग ने तो कहा कि नहीं, हम इस चीज़ का विरोध करते हैं कि भाषा के आधार पर तो किसी भी राज्य का गठन नहीं किया जाना चाहिए। ऑब्वियसली अगर आप लोगों को करना भी है पुनर्गठन तो प्रशासनिक यानी एडमिनिस्ट्रेटिव सुविधा के अकॉर्डिंग राज्यों का पुनर्गठन करिए। तो ये बात तो धर आयोग ने बोल दी। तो अब धर आयोग ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की तो उसके निर्णयों की जांच करने के लिए कांग्रेस ने कार्य समिति ने अपने जयपुर अधिवेशन में अपने जयपुर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, पट्टाभी सीतारमैया एक समिति का गठन किया कि भाई आपने जो रिपोर्ट पेश की है वो सही है नहीं है, उसकी हम जांच करते हैं कि आप कितना सही बोल रहे हो। अब ये jvp committee थी, इसको jvp committee कहा जाता है, जेवीपी यानी जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, पट्टाभी सीतारमैया। तो ये जो थे इन्होंने तीनों ने, अब आप सोच के देखिए कितनी बड़ी कमेटी रही होगी ये, क्योंकि जिसके अंदर खुद प्रधानमंत्री शामिल हैं, गृह मंत्री शामिल हैं, तो वो सोच कर देखिए कितनी बड़ी कमेटी रही होगी। तो यहाँ पर जब प्रोटेस्ट शुरू हुए थे तो उनको कहीं ना कहीं ये उम्मीद लगी थी कि ठीक है, धर आयोग ने अगर मना कर दिया तो अब jvp committee आई है, ये जांच करेंगे और ये कहेंगे कि हाँ अब आपकी हम मांग मान लेते हैं। लेकिन jvp committee ने कहा कि भाई जो धर आयोग ने बात बोली है वो बिल्कुल सही बोली है कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन नहीं होना चाहिए। उन्होंने इस मांग को खारिज कर दिया। अब जेवीपी समिति की जो रिपोर्ट आई तो मद्रास के तेलुगु भाषा में जो पोटी श्रीरामुलु, जो पोटी श्रीरामुलु जी के नेतृत्व में आंदोलन और ज़्यादा तेज हो गया था। ऑलरेडी आंदोलन चल रहा था, इसके बाद तो और ज़्यादा तेज हो गया था। ये खुद कांग्रेस से थे पोटी श्रीरामुलु जी। तो यहाँ पर और ज़्यादा आंदोलन तेज हुआ तो ये आमरण अनशन पर बैठ गए पोटी श्रीरामुलु जी। अट्ठावन दिन के बाद 15 दिसंबर उन्नीस सौ बावन की रामुलु जी की मृत्यु हो जाती है। अब जो मृत्यु होती है कोई छोटी मोटी चीज तो है नहीं कि भाई यहाँ मृत्यु हो गई, तो यहाँ पर बहुत ज्यादा उग्र आंदोलन होने लगा। तो उस चीज को रोकने के लिए प्रधानमंत्री नेहरू जी ने तेलुगु भाषाई लोगों के लिए एक अलग से आंध्र प्रदेश के गठन की घोषणा कर दी। कब कर दी? 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को, मतलब गठन हो गया। ये कब हो गया? 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश के राज्य का गठन हो गया। अब इससे यहाँ एक बात स्पष्ट होती है कि राज्य बनाने में कोई मतलब एक या दो दिन की मेहनत नहीं थी, बहुत टाइम से लोगों ने एक तरीके से अपने खून पसीना या इवन अपनी जान तक दे दी थी राज्य बनाने के लिए, तो कोई छोटी मोटी चीज नहीं है ये। तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश राज्य का गठन होता है और यह स्वतंत्र भारत का पहला भाषा के आधार पर गठित होने वाला राज्य है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और उस वक्त आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या थी? कुरनूल थी। अब यहाँ पर jvp committee हो गई, उन्होंने भाषा के आधार पर मतलब कि कहा कि भाषा के आधार पर नहीं होना चाहिए, या धर एस के धर कमेटी होगी, उन्होंने ऑलरेडी मना कर दिया था कि भाषा के आधार पर नहीं होना चाहिए। तो अब यहाँ पर जब आंदोलन उग्र हुए तो वहां पर बनाना भी पड़ा। अब यहाँ क्या हुआ कि भाई इन दोनों कमेटीज को हटाकर एक नई कमेटी बनाई जाती है, राज्यों का पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष, मतलब एक नई आयोग बनाया जाता है, राज्य पुनर्गठन आयोग, और इस आयोग के अध्यक्ष होते हैं फजल अली। अब इनके अलावा जो अलग सदस्य होते हैं पंडित हृदयानंद कंजूरू होते हैं, सरदार के एम पणिक्कर होते हैं इसके अंदर। अब राज्य पुनर्गठन अधिनियम, अधिनियम, अधिनियम आता है कब? जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में पास किया जाता है। इसके अनुसार इस अधिनियम के अकॉर्डिंग उन चौ-, भारत में चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश स्थापित किए गए थे। अब राज्य पुनर्गठन आयोग कब बना था? उन्नीस सौ तिरपन में यह गठित हो गया था। जब यहाँ पर एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश बना दिया गया था तो एक आयोग बनाना पड़ा था। तो इस चीज को ध्यान रखना। एक अधिनियम आया उन्नीस सौ छप्पन में, इंपॉर्टेंट चीजें हैं।
नवंबर उन्नीस सौ चौवन में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और नवंबर उन्नीस सौ चौवन में फ्रांस की सरकार ने अपनी सभी बस्तियां जो पौंडीचेरी, यनम, चंद्रनगर, करिकल, हम ये देखेंगे कहाँ पर हैं मैप में, मैप में भी इन चीज़ों को करेंगे। तो पांडिचेरी ने, पांडिचेरी होगी, यनम होगी, चंद्रनगर होगी, करिकल होगी, ये भारत को सौंप दी। कब? नवंबर उन्नीस सौ चौवन में। फिर अट्ठाईस मई उन्नीस सौ छप्पन में इस संबंध में, मतलब इस यहाँ पर इस संधि पर हस्ताक्षर हो गए और इसके बाद ये जितने भी जो जगह दी गई थी या जो बस्तियां दी गई थी इनको मिलाकर पौंडीचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश यानी संघ राज्य क्षेत्र इसका गठन कर दिया गया। क्लियर। भारत सरकार ने 18 दिसंबर 1961 को गोवा, दमन व दीव की मुक्ति के लिए पुर्तगाली वहां पर थे तो उनको भगाने के लिए, अब मतलब ये क्षेत्र अपने कब्जे में करने के लिए इनके खिलाफ एक कार्रवाई शुरू कर दी और पूर्ण रूप से अधिकार कर लिया था। बारहवें संविधान संशोधन द्वारा, इंपॉर्टेंट है कौन सा, बारहवां संविधान संशोधन हुआ था जिसमें गोवा, दमन व दीव को प्रथम परिशिष्ट में शामिल करके भारत का एक अभिन्न अंग बना लिया गया। तो ये जो चीजें हैं आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आपको ये भी देखना है कि देखिए राज्यों के यहाँ पर राज्य और गठन वर्ष कब था, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन। फिर महाराष्ट्र में ये बात फैली, ये दोनों अलग हुए यहाँ पर एक मई उन्नीस सौ साठ में, और नागालैंड एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ में, हरियाणा था पंजाब से अलग हुआ था, वहाँ पर भाषा के आधार पर ही हुआ था ये एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में हिंदी भाषा ही लोग थे यहाँ पर हरियाणा में, हैं क्या अब थे क्या अभी भी हैं। फिर हिमाचल प्रदेश हुआ था पंजाब से अलग हुआ था पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर में, मेघालय हो गया इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। ये चीज़ें देखिए ये सेम है, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा ये सेम है इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। फिर सिक्किम, ये डेट्स आपको याद रखनी है, छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर, मिजोरम बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी, ये भी बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी अरुणाचल प्रदेश है। गोवा देखिए तीस मई उन्नीस सौ सत्तासी। फिर ये दो हज़ार के अंदर तीन राज्य बने थे, कौन सा, छत्तीसगढ़ एक नवंबर को, उत्तराखंड नौ नवंबर को, झारखंड पंद्रह नवंबर को। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये उनतीसवां देखिए उस वक्त उनतीसवां था, दो हज़ार चौदह के अकॉर्डिंग बात करें उस वक्त उनतीसवां था, अभी तो अट्ठाईस ही है। ठीक है, अट्ठाईस कहाँ कैसे हो गए ये आपको पता ही है कि पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को जम्मू कश्मीर को दो अलग मतलब हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया, जिसमें जम्मू कश्मीर को यूनियन टेरिटरी विद लेजिस्लेचर यानी विधानसभा का वहां पर गठन किया गया। साथ ही साथ वहां पर लद्दाख को एक अलग से यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, तो एक राज्य वैसे कम हो गया, तो उनतीस माइनस एक अट्ठाईस बचते हैं यहाँ पर। तो तेलंगाना यहाँ पर उस वक्त ही बात कर रहे हैं उनतीसवां राज्य था, दो जून यानी ताजा ताजा राज्य एक तरीके से कह सकते हैं ये बना था। क्लियर। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब ये जो आपके सामने मैं मैप लेके आया हूँ, यहाँ पर जो स्टेट हैं उनकी सारी डिटेल है, उनमें जो कैपिटल है वो है, सारी चीज़ें मैं लेकर आया हूँ। आपको ये सारी चीज़ें देखिए लिखने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी। टेलीग्राम में जो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन, मतलब टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहाँ कर वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अभी जैसे मैंने बताया ना जो पौंडीचेरी था, पौंडीचेरी यहाँ पर देखिए आंध्र प्रदेश में पड़ता है एक यनम, एक पौंडीचेरी यहाँ पर है, एक कराईकल यहाँ पर है और एक ये माहे। देखिए चार क्षेत्र मतलब पूछा जाता है। मैंने आप लोगों को जब आप लोगों को एक वीडियो, शायद पिछली वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को ये चीज़ करवाई थी, आई थिंक वो ज्योग्राफी की थी शायद, वो पिछली वीडियो के अंदर आप इस चैनल पे देखेंगे तो आपको मिलेगा कि क्वेश्चंस ज्योग्राफी के अंदर भी इसी से रिलेटेड आ जाते हैं कि ऐसा कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जिसके अलग अलग जो मतलब स्टेट स्टेट क्या जिसके अंदर अलग अलग जो शहर है वो एक दूसरे से टच नहीं करते, तो वो पौंडीचेरी हो गया। तो ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, चीज़ें ध्यान रखनी है आपको। क्लियर। अब यहाँ पर आपके सामने ये सारी चीज़ें दी हुई हैं, वीडियो पॉज करके या बाद में आप डाउनलोड करके इन चीज़ों को देख सकते हैं। क्लियर, सारी अप टू डेट है, लेकिन अभी इलेक्शन हो रही हैं, शायद इनमें कुछ फेरबदल हो जाए तो वो उसके अकॉर्डिंग देख लेना। लेकिन जो राज्य हैं उनकी राजधानी है वो चेंज नहीं होने वाली है जब तक कि कोई बिल ना आ जाए। अच्छा, अब हमने पिछली वीडियो के अंदर ये चीज़ें भी तो करी थी ना कि ये देखिए ये यूनियन टेरिटरी हमारे सामने, देखिए यूनियन टेरिटरी जब लद्दाख को यूनियन, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को जब यूनियन टेरिटरी बनाया गया था ऑब्वियसली नो होनी थी वहाँ पर, लेकिन दमन दमन और नागर हवेली और दमन दीव को, दादर नगर हवेली और दमन दीव को एक कर दिया गया था, तब करके यह आठ हो गई थी। तो ये यूनियन टेरिटरी है, इनको भी ध्यान रखना है। ओके, अब यहाँ पर जो है देखिए, एक तो ये दिल्ली होगी जिसके अंदर सीएम है और एक ये पौंडीचेरी होगी जिसके अंदर सीएम है, लेकिन जम्मू कश्मीर अभी बन रही है, जम्मू कश्मीर अभी बन रही है जिसके अंदर सीएम होगा। क्लियर, यहाँ पे मतलब ऐसे कितनी यूनियन टेरिटरी हैं जिनके अंदर सीएम हो सकता है, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। दिल्ली है, पौंडीचेरी है और अभी फिलहाल क्या है, परिसीमन इसमें कंप्लीट हो चुका है, जम्मू कश्मीर है। क्लियर, अब आगे चलते हैं। अभी क्या हुआ है, भारत के अंदर वर्तमान में कितने राज्य हैं, तो 28 हैं, ये उनतीस नहीं है। केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं, आठ हैं, सात गलत हैं यहाँ पर। क्लियर, और इन्हें ही संविधान की प्रथम अनुसूची में शामिल किया गया। अब यहाँ पर मैंने आप लोगों को आर्टिकल वन टू थ्री फोर, ये चार आर्टिकल मैंने आप लोगों को कराए थे। मैंने आपको बताया था कि आर्टिकल वन क्या है, भारत राज्यों का संघ है। यहाँ पर मैंने आप लोगों को क्या कराया था कि भाई किसी भी राज्य क्षेत्र, किसी भी क्षेत्र को भारत में मिलाकर उसका, उसे राज्य का दर्जा दिया जा सकता है, या भारत के अंदर ही कोई क्षेत्र है उसको दो हिस्सों में डिवाइड करके कर, मतलब कि उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, उनको राज्य का अलग अलग दर्जा दे सकते हैं। और यहाँ पर और ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी थी, हमने ये चीज़ों को देखी थी कैसे संशोधन कर या फिर कैसे बिल लाकर राज्य का निर्माण किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें जो है मैंने आप लोगों को पिछली वीडियोज़ में भी करवाई हैं, तो वो जाकर जरूर देखना वहां पर। फोर्थ आर्टिकल भी मैंने आप लोगों को करवाया कि ये पावर प्रोवाइड करता है। क्लियर। अब यहां पर इनके अलावा एक क्षेत्रीय परिषद भी आती है। जब क्षेत्रीय परिषद देखिए 1956 में राज्यों का पुनर्गठन अधिनियम लाया गया था, तो उसी वक्त क्षेत्रीय परिषद यानी रीजनल काउंसिल की भी गठन किया गया था। पांच रीजनल काउंसिल हैं यानी पांच क्षेत्रीय परिषद हैं और इनका गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और केंद्र गृह मंत्री या राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत केंद्रीय मंत्री क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष होता है। संबंधित राज्यों के जो मुख्यमंत्री होते हैं वो इसके उपाध्यक्ष होते हैं, जो हर वर्ष बदलते रहते हैं। इस चीज को ध्यान रखना है।
और ये क्यों बनाया गया था? देखिए, केंद्र और राज्यों के बीच में जो रिलेशनशिप है वो सही हो सके, उसके लिए इस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है क्षेत्रीय परिषद। अब इसका गठन 1956 में किया गया था, राज्य पुनर् राज्य पुनर्गठन अधिनियम के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसका मतलब इसका गठन किया गया था। ये एक सांविधिक इकाई यानी स्टैचुरी, स्टैचुरी बॉडी है, संविधान में इसके बारे में कहीं नहीं लिखा है, हाँ बना सकते हैं इसलिए बनाया गया है इसको, क्लियर, संवैधानिक नहीं है ये, ये चीज ध्यान रखना है। अब ये पूछा गया है कि यहाँ पर देखिए कितने हैं, पांच हैं, पांचों के नाम देख लीजिए। एक है उत्तरी, सिंपल है बिल्कुल, देखिए नॉर्थ, साउथ, वेस्ट, ईस्ट और एक सेंट्रल, ये पांच चीजें बनाई गई हैं, ठीक है, नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट और एक ये सेंटर, ये पांच है, आपको नाम याद हो जाएंगे इतनी आसानी से। उत्तर हो गया, मध्य हो गया, पूर्व हो गया। उत्तर में कौन कौन से आते हैं? देखिए उत्तर में हमारे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, ये राज्य नहीं है, जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी है, चंडीगढ़, दिल्ली, ये सब आते हैं अपने पास। अच्छा, मध्य में कौन आ जाता है? मध्य में उत्तर प्रदेश आ जाता है, मध्य प्रदेश आ जाता है, उत्तराखंड आ जाता है और छत्तीसगढ़ आ जाता है। पूर्व में कौन? देखिए पूर्व की साइड आप चलेंगे तो बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, असम, सिक्किम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, ये सब आ जाते हैं अपने पूर्व की साइड में। क्लियर। यहाँ पर आपके सामने ये चार्ट दिया है, ये ये वही है, रीजनल नॉर्थन रीजन हो गया। नॉर्थन रीजन में जो सेंटर कहाँ पर है, यानी रीजनल ऑफिस कहाँ पर है, न्यू दिल्ली के अंदर है। सेंट्रल रीजन का ऑफिस कहाँ पर है, कानपुर के अंदर है। ईस्टर्न रीजन का ऑफिस कहाँ पर है, कोलकाता के अंदर है। साउथ का साउथ रीजन का जो ऑफिस है वो कहाँ पर है, चेन्नई के अंदर है। वेस्ट का वेस्ट रीजन का ऑफिस कहाँ पर है, मुंबई के अंदर है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि पूछा जा सकता है कि इनका मुख्यालय कहाँ कहाँ पर है। क्लियर। अब आगे चलते हैं, पश्चिम क्षेत्रीय परिषद, पश्चिम क्षेत्रीय पश्चिम क्षेत्रीय परिषद में कौन कौन आते हैं? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा राज्य, गोवा राज्य हो गया, दमन दीव, दादर नगर हवेली, ये आते हैं अपने। और दक्षिण क्षेत्रीय परिषद में कौन आता है? देखिए दक्षिण परिषद में आंध्र प्रदेश हो गया, तेलंगाना, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और पुदुचेरी जो है इस अपने दक्षिण क्षेत्रीय परिषद के अंदर आते हैं। यहाँ पर जो चीज़ें हैं मैंने आप लोगों को ऑलरेडी मैप के थ्रू करवा भी दी हैं, जब भी थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाया था। अब एक और पूर्वोत्तर परिषद भी है। पूर्वोत्तर परिषद सेम टू सेम वही काम है जो ये क्षेत्रीय परिषद करते हैं, एक अलग से बना ली गई थी उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा, एक अधिनियम, पूर्वोत्तर परिषद अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा इसका गठन किया गया था और आठ अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर में ये अस्तित्व में आ गया था। और इसके सदस्य में कौन कौन है? असम है, मणिपुर है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मेघालय है, त्रिपुरा है, सिक्किम भी है। 1994 में सिक्किम को पूर्वोत्तर परिषद का आठवां सदस्य बनाया गया था। और इसके कार्य वही है, कुछ थोड़ा बहुत इसके अंदर डिफरेंट आ जाते हैं, लेकिन वही जो क्षेत्रीय परिषद का है कि राज्य और केंद्र के बीच में संबंध को सही ढंग से इनका काम चलाना है। क्लियर यहाँ पे। अब ये तो थी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने राज्यों का पुनर्गठन इसके बारे में जाना, कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ों को हमने देखा। इसलिए पिछली वाली वीडियोस के अंदर हमने आर्टिकल वन, आर्टिकल टू, आर्टिकल थ्री भी चीज़ें कर रखी हैं। आने वाली वीडियोज़ में हम सिटीजनशिप जो है फंडामेंटल राइट्स हैं, इन सब चीज़ों को भी हम कवरेंगे, कवर करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, आप पसंद भी कर रहे होंगे, पसंद कर रहे होंगे तो वीडियो को भी पसंद करके बता दीजिए, लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। देखिए इससे मोटिवेशन बहुत मिलता है, कसम से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और आप शेयर करते हो वीडियो को और चैनल को तो उससे तो भाई क्या ही बताएं कितनी ज़्यादा मोटिवेशन मिल जाती है। और साथ ही साथ पीडीएफ जो मैं आने आप लोगों को बता दी है, एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। तो बस आज के लिए इतना ही था, बहुत जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.